नमस्कार मैं अस्तो उसकों मार आगे हो फिर एक न्यू वीडियो के साथ दोस्तो अगर आप CSC BLE है Common Service Center संचालक है तो दोस्तो ये बड़ी खुसकवरी आपके लिए है दोस्तो ये खुसकवरी आपके लिए नहीं है आपके ओपरेटर के लिए है वो भी अब जो है DZPay का यूज कर सकते हैं हाँ दोस्तो अब जो आपका CSC BLE का जो ऑपरेटर होता है वो भी अब DZPay का यूज कर सकते हैं बहुत बार दोस्तो ऐसा होता था कि CSC BLE कहीं बाहर चल जाते थे इस पज़ा से जो भी बैंकिंग के काम के लिए केस्टरमर आता था उसके सेंटर पे तो वो काम नहीं हो पाता था क्योंकि ओपरेटर को ओथ्राइज ही नहीं था कि वो DZPay लोग इन कर सके और बिटाओट फिंगर फिरिंट का वो किसी का विड्रॉल या बैलेंस इंक्वारी कर सके या फिर डिपॉजिट कर सके लेकिन अब जो है ऑपरेटर भी खुद अपना आइडी लॉग इन करके ऑपरेटर आइडी लॉग इन करके इस बात का एक मुझे वीडियो क्लीफ है जो मैं बता रहा हूँ उसका एक वीडियो क्लीफ मैं आपको दिखाऊंगा वो वीडियो क्लीफ आपको देखने के बात पुरा समझ में आज आगा बात लेकिन दोस्तों इतना बात बताने के बात मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता के लिए और दोस्तों जहां तक कि बात कर लें यह सर्विस हो थी सियसी में आके जरूरी ही थी क्योंकि ऑपरेटर को डीज़ीपे में लॉगिन नहीं मिल पा रहा था इस वह डीज़ीपे का काम नहीं कर पा था लेकिन अब दोस्तों ऐसा नहीं है अब डीज़ीपे में भी अपरेटर आइडी है पर सीसी आइडी के जगह पे जो डालता था वहां पे उसको अपना डाल करके सिंपली लॉगिन कर लेना है तो इससे सर्विस से यह हो जागा दोस्तों कि कहीं भी जाए उससे कोई मतलब नहीं आपका ऑपरेटर भी डीज़ीपे का वर्क कर सकता है और वो अपने नीचे अपने साथ में तीन दो पाँच ऑपरेटर आइड कर सकते हैं जो कि उनके क्योस सेंटर पे काम कर सकते हैं तो उसी दरह से सिसी के जो वेलीज है जिनके पास दो तीन ऑपरेटर है जिन्होंने प्लान करके रखा है कि हमेरा एक काउंटर है वो डीजीपे क भी specific control अपने operator को दे सकते हैं जैसे कि बहुत लोग का कहना है कि मुझे बार-बार में हर समय अपने shop में नहीं रहता हूं या अपने kiosk में नहीं रहता हूं मुझे बाहर जाना पड़ता है तो मुझे बार-बार वो fingerprint से करने में बहुत कटना ही आती है तो इसका solution हम लोग ने यही निकाला है कि जो आपका operator है आजकी रेट में आपके operators का भी हम लोग ने complete क्यों करके उसको अनबोर्ड करते हैं तो हमारे पास उनका अधार token store होता है जिसके basis पे हो पाता है तो आपके operator भी अब डीजी पे में लॉग इन कर सकते हैं बिना किसी अडिशनल फंक्शनालिटी के लिए तो यह एक नया फीचर है जो बहुत आपको आपको जैसा कि दोस्तों आपको वीडियो के लिप देखकर के समझ में आ गया होगा कि इस वीडियो के में operator ID login होना start हो जागा तो आपको मिश्टर ब्यारे चैनल पर इस चैनल पर जो है आपको वीडियो अपडेट मिल जाएंगे तो इसलिए यह वी चैनल को आपको सब्सक्राइब करके रख लेना चाहिए तो ठीक है दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जहीं जहीं जहीं